ओम शांति। आज 17 नवंबर 2021 है। आज का गुण है गुणग्राही। बाबा की अव्यक्त मुरली 14/5/77 में बाबा ने इस गुण के बारे में बोला है। बाबा ने कहा, गुणग्राही जो होंगे वे कभी भी हलचल में नहीं आएंगे, वे सदा अचल स्थिति में रहेंगे, क्योंकि गुणग्राही अर्थात कल्याण की भावना वाले। जो अवगुण देखते हैं उनके अंदर अकल्याण की भावना होती है, इसीलिए उनका मन भी हलचल में आता रहता है। गुणग्राही अर्थात अवगुण में गुण देखने वाले, किसी के अवगुण को देखते हुए भी उसमें से गुण उठाना, ये है गुणग्राही। जैसे किसी के अवगुण देखा कि देखो इसका अवगुण में कितना दृढ़ है, तो क्यों नहीं मैं भी अपने गुण में दृढ़ता बनाए रखे, तो ये है गुणग्राही। तो आइए आज के दिन हम सब गुणग्राही इसके इस गुण को धारण करें। सुनते हैं आज का Slogan, व्यर्थ बोलना अर्थात अनेकों को डिस्टर्ब करना। हमारे मुख से निकलने वाला एक एक बोल हमारे मन के, आंतरिक मन के जो संकल्प चलते हैं उसका परिचय करा देता है, क्योंकि जैसे हमारे सोच होंगे वैसे हमारे बोल होंगे और वैसे ही हमारे कर्म होंगे। इसीलिए कहा जाता है सोच समझ करके बोलो, तोल कर बोलो, बोल के इकोनॉमी करो, क्योंकि जब मेरी जो मन की स्थिति श्रेष्ठ होंगी तभी हमारे बोल भी श्रेष्ठ होंगे। और यदि मेरे बोल व्यर्थ होंगा या एक्स्ट्रा होंगा तो ये है साधारणपन की निशानी, मन की साधारणता। तो ये मन की साधारणता जो है बोल में भी साधारणता लाती है और सुनने वाले जो हमारे साधारण बोल को सुनते हैं उनकी श्रेष्ठ स्थिति भी साधारणता में ला देती है। तो ये हमारा व्यर्थ बोल है, अर्थात उनकी श्रेष्ठ स्थिति को डिस्टर्ब कर देते हैं। यदि हमारा बोल लोगों की धैर्यता की स्थिति को, उमंग उत्साह की स्थिति को, हिम्मत की स्थिति को या खुशी की स्थिति को नीचे गिरा देती है, उनकी परसेंटेज को कम कर देती हैं, तो ये हमारा व्यर्थ बोल होगा।
हमारा बोल बाप दादा के समान महावाक्य हो। बाबा की वाणी को हम मुरली कहते हैं क्योंकि वो श्रेष्ठ है, मीठी है, शक्तिशाली है, पतित पावनी है। तो हमारे बोल भी लोगों की मन की स्थिति को श्रेष्ठ बनाने वाली, शक्तिशाली बनाने वाले हो, क्योंकि हम भी बाबा के बच्चे, भगवान के बच्चे, मास्टर भगवान हैं। तो आज के दिन हमारे बोल को चेक करें, एक एक बोल श्रेष्ठ हो, लोगों को उमंग उत्साह दिलाने वाले हो। ओम शांति।